हलो दोस्तों सुनने स्टडी पॉइंट में आप सभी दोस्तों का हारदिक स्वागत है दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर करें इसे वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब कर बैल आइकन को जरूर दबाए जिससे नए वीडियो की नोटिपिकेशन आप सभी को मिलती रहें दोस्तों वीडियो पूरा जरूर देखें जिससे आगे आने वाले एकजाम में आपको हेल्प मिल सकें तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे अरावली की जो प्रमुक दर्रें हैं उनके बारे में तो उनको ट्रिक के मादिम से पढ़ेंगे जैसे राज सम्मंद में राज सम्मंद में कौन कौन सी दर्रें हैं उनके बारे में तो राज सम्मंद की ट्रिक हो जाएगी राजा जीप दे हाती नहीं राजा जीप दे हाती नहीं तो इसको दस से बारा बार बार बोल देना ये याद हो जाएगी दोस्तों राजा जीप दे हाती नहीं तो राजा से तो हो गया राज सम्मंद जी से हो गया राजा से हो गया रासमन जी से हो गया जिल्वा जिल्वा या जिल्वाडा की नाल जिल्वा और जिल्वाडा की नाल दोनों में से कुछ भी जिल्वा की नाल आजाए जिल्वाडा की नाल आजाए तो ये मारवाड और मेवाड को जोड़ता है जिल्वा की नाल क्या काम आती है मारवाड और मेवाड को जोडने के काम में आती है तो मारवाड में पूछले कि मारवाड को कौन सी नाल जोडती है या मेवाड को कौन सी नाल जोडती है तो वह जिल्वा की नाल जीप पैसे हो जाएगा पगल्या पगल्या की नाल ये गुजराद जाने का रास्ता है तो राजसंबन में भी है ये हैं पगलया बाई पगलया वो राजसंबन में बोल सकते हैं राजसंबन से निकल कर ये पाले में से बुज़ती है तो ये अगर कहीं भी आ जाए पगलया की नाल तो यह है राजसंबंद में गुजराज जाने का रास्ता बनाती है दे से हो गया दे सूरी की नाल यह हाती से हो गया हाती गुंडा की नाल और एक चीज एक्स्ट्रा याद रखना कि गोरम पूचले कि गोरम गाट का है तो वो भी राजसंबंद में है ये ट्रिक में नहीं है लेकिन एक्स्ट्रा फेक्ट है कि गोरमगाट का है वो भी राजसंबंद में है तो राजसंबंद की कौन से राजा जीव दे हाती नहीं है अब हो गया पाली का पाली की कौन कौन सी है पाली की है दोस्तों सोम पा बार द सोम पा सोम का मतलब होता है हमरित यह सोम पा बार दे तो सोम पासे तो हो गया पाली पासे क्या हो गया पासे हो गया पाली पासे हो गया पाली सोम से हो गया सोम से हो गया सोम इस्वरगाट बार से हो गया बार दर रहा या बर दर रहा दोनों में से कोई भी कुछले बार दर रह या बरदर्र तो दोनों ही याद रखना है कि कौन से ये दोनों पाली में इस्तित है उदेपुर में उदेपुर में कौन कौन सी है उदेपुर में बढ़ती है दोस्तों उदेपुर में उदेपुर में केवडा का फूल हाती पर ऐसा भी हो सकता है उदेपुर में केवडा का फूल किस पर है हाथी पर टो उदे पूर से तो उदेह पूर हो जाएगा। के लडा से के लडा की भूल से बदल की जूजगे क्षुट। है या इसको फूलवारी की नाल भी बोलते हैं यह दो जगह हैं 2012 मतोना अलगलग अलग दोनों में से एक ही जगे पूछेगा या एक ही option में देगा अब है अजमेर में कौन-कौन सी है अजमेर में कौन-कौन सी अजमेर में ट्रिक क्या है असी आखे असी आखे सूपियो यानि आखे का मतलब हो कहा हम आगे आखे आखे भी बोल सकते हैं लेकिन इसको हम याद करने के लिए सी आखे सूप पियो तो आखे याद नहीं रखना आखे याद रखना कि असी आखे सूप पियो असी आखे सूप पियो ऐसे हो गया अजमेर ऐसे हो गया अजमेल सी से हो गया सिवपुर्गाड दर्रा सू से हो गया ऐसे हो गया अजमेर ठीक है सी से हो गया सिवपुर्गाड द अखे से क्या हो गया आखेर या ला माखेसे हो गया आखेर या अधर्रा र१न तो कि अहागे सुरा घाट का पीसे हो गया फोल्हे छ मैनकि पर चले के लिए नremlin हम यह के सि अगर सिवपूर गाट का दर्रा आखे से हो गया आखेरिया का दर्रा सू से हो गया सू रागाट का दर्रा पैसे हो गया पखेरिया का दर्रा पी से हो गया पीपली गाट का दर्रा और ओसे हो गया औरनिया दर्रा तो दोस्तों आज हम पड़ पड़ चुके हैं धर्रों के बारे में जिनकी ट्रिक इंपोर्टेंट है कहीं बार पोच लिए जाता है इसलिए तो दोस्तों हम लोग रेलवे गुरूप डी एंटीपीसी एससी और राजस्तान पहले राजस्तान का किलियर करेंगे वनपाल वनरक्षक हाई कोर्ट इन सभी के लिए और जितने भी इंपोर्टेंट टोपिक है उनकी बेसिक वीडियो फुल वीडियो बनाएंगे और पहले ट्रिक बनाएंगे ट्रिक फिर रास्तान जीके और इडिया जीके के ट्रिक और फुल वीडियो बनाएंगे तो अभी तो रास्तान जीके की ट्रिक चलेगी पूरी जितने भी ट्रिक हो सकती है राजस दोस्तों घर रहें, सेफ रहें, कोरोना से बचाव रखें, मास्क लगाएं, भीडबार वाली जगों पर नहीं जाएं, दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक धन्यवाद.